पनीर की काफी रेसिपी इस तो आपने खाई होगी लेकिन आज की हमारी जो रेसिपी है वो है कुछ हट के जिसका नाम है पनीर पिन्वील और पनीर पिन्वील की ग्रेवी भी हम बनाएंगे होम स्टाइल में और उसके लिए हमें चाहिए प्यास, टमाटर, ग्रीन चिली और क काजू, टमाटो और ग्रीन चिली और इन सब को हमें बहुत ही कम पकाना है ताकि इसका सिर्फ कच्चापन का फ्लेवर निकल जाए और मसालों में हमने डाला है हल्दी पाउडर, रेड चिली पाउडर और सॉल्ट और थोड़ी खुश्बू के लिए इलाइची दियान रख को इसके सारे इंग्रीडियन्स बता देता हूँ, यहाँ पे तड़के के लिए हमारे पास है देगी चिली और जीरा, फिर है चिंजर गाली का पेस्ट, रेड चिली पाउडर, गरम मसाला, किचन किंग मसाला, हल्दी पाउडर और जीरा पाउडर, फिर है सॉल्ट, अब यह यहां पे हमारे पास है कॉन फ्लार इसकी जगे आप मैदा भी यूज कर सकते हैं फिर है चौप कियावा कॉरियांडर कॉटेज चीज यानि की पनीर दही जिसे मैंने फेट लिया है यहां पे है ग्रेवी जो मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताई थी फिर है हमा हमारे पास फ्रेश क्रीम अब शुरू करते हैं इसे बनाना अब सेट कर लेते हैं हमारी ग्रेवी को और वही काम आएगी हमारी पनीर पिन्विल की स्टफिंग में भी बस फ्राय पैन में तेल डालिए फिर तड़का लगा लिजिए होल देगी चिली और जीरे का फिर डालि इसे कर लिजिए मिक्स पानी नहीं डालना है आपको आपको स्टफिंग के लिए ठिक ग्रेवी चाहिए अभी फिर उपर से डाल दीजिए हमारी होममेट ग्रेवी जो हमने स्टार्टिंग में बनाए थी और इसे पका लिजिए तकरीबन तीन से चार मिनट तक जब तक यह अच्छे से ठिक ना हो जाए ग्रेवी हमारी रेडी हो गई है अब बारी है पनीर की इसे हम मिक्सर में पीस लेंगे एकदम फाइन पीस ना है आप देख सकते हैं बिलकुल भी लंप्स नहीं होंगे अब डाल दीजिए इसे मिक्सिंग बॉल में और उपर से डाल दीजिए क अब इसे छोड़ देंगे 15 से 20 मिनिट हमारे पनीर का डो सेट हो चुका है अब हमें सिंपली इसे बेलना है और रोटी की तरह इसे बड़ा कर देना है बस ध्यान रखना है कि इसके एजिज बराबर से बिल जाए कहीं से मोटा कहीं से पतला नहीं होना चाहिए और अब हम ले जो ग्रेवी सेट करी थी उसे इस पर अच्छे से लगा दीजिए जितने ही अच्छी तरीके से आप लगाएंगे उतना ही अच्छा आपका फ्लेवर देगा पिन वील आप देख सकते हैं मैंने ग्रेवी को कितनी अच्छी तरीके से हमारी पनीर की रोटी पे लगा दिया है अब हम इसे काटेंगे एक से डेड़ इंच इक्वल साइज के अंदर अब हम इसे हातों की मदद से धीरे धीरे सेम इसी तरह गुमा देंगे जैसे हम खांड भी में करते हैं बस इसी तरह सारे पीसिस को ऐसे ही घुमा लीजिए ध्यान दीजिएगा आपको इसे टाइट रोल करना है धीला नहीं करना है नहीं तो ये खुल जाएगा आपने देखा स्टफिंग भी कितनी अच्छी तरीके से इसमें लग गई है और रेडी हो गए हैं आपके पनीर के पिन्विल्स लेकिन अभी ये कच्चे हैं स्टफिंग हो गई हैं हमारे पिन्विल्स की अब बची भी ग्रेवी को कर लेते हैं हम सेट इसके लिए हम डालेंगे इसमें दही जिसे मैंने फेट के डाला है दही जालने से आपकी ग्रेवी में थोड़ा घटा पना जाएगा और हो जाएगी एकदम चट पटी सी हमारी ग्रेवी का कलर भी बहुत अच्छा आ रहा है यलोईश ओरेंज अब ग्रेवी को तकरीबन दो से तीन मिनिट पकने दीजिए और इसे लगातार चलाते रहिए जब ग्रेवी में उपाला जाए तब इसमें डाल दीजिए फ्रेश क्रीम फ्रेश क्रीम आड़ करने के पाद आप देखेंगे हमारी ग्रेवी में और भी निखार आ जाएगा ये ग्रेवी खाने के पाद आप खुद कहेंगे क्यों बाजार जाके पैसे वेस्ट किये जाएं जबकि हम बना सकते हैं गर में उससे भी अच्छा खाना अब आपको इसमें डालने हैं पनीर के बिन विल्स और इसे पका लेना है चार से पाँच मिनट तक ताकी हमारा पनीर अच्छे से कोको जाए मैं शौर हूँ आपने इस तरीके का पनीर पहले कभी नहीं खाया होगा अब मीडियम फ्लेम पे आप इसे गुमाते जाईए इसकी ग्रेवी को पनीर के उपर डालते जाईए ताकी हमारे पनीर के पिन विल्स हमारी ग्रेवी में अच्छे से मिक्स हो जाए और तीन से चार मिनट बाद गैस को कर दीजे बंद कारनिश आप कीजे फ्रेश कोरियंडर लीव्स की और रेडी हो चुका है आपका होममेड पनीर पिन विल्स तो आपको आज की ये यूनिक रेसिपी कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं